नमस्कार दोस्तों, I am sure कि अगर आप फाइनेंस से रिलेटेड चीजों को अपडेट लेते रहते हैं तो आपको पता होगा कल से काफी ज्यादा चर्चा हो रही है एक कंपनी के बारे में जिसका नाम है नायका। और नायका की जो सीईओ है फाल्गुनी नायर, ये बन गई है भारत की richest self made women. Self made women का मतलब है कि इन्होंने किसी से वेल्थ को एक्वायर नहीं किया था। यहां पर खुद से 10 साल पहले, जस्ट 10 इयर्स बैक, उन्होंने एक कंपनी स्टार्ट किया नायका, और आज उस कंपनी की वैल्यूएशन 1 लाख करोड़ से भी ज्यादा हो गई है। आप जस्ट इमेजिन करके देख सकते हो। यहां पर आप न्यूज देखने को बहुत सारे मिलेंगे कि she has become the India's richest self made female billionaire. तो इन्हीं की जो जर्नी है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि यहां पर कल क्या हुआ है, एक आईपीओ आया है, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग आया था, नायका का लॉन्च हुआ है, मतलब स्टॉक मार्केट में ये जो कंपनी है उसके शेयर को आप खरीद सकते हो। तो यहां पर इसी को ओवरऑल पर्सपेक्टिव से देखेंगे, बहुत ही इंस्पायर करने वाली जर्नी है, काफी कुछ जानने को मिलेगा। चलते हैं आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर StudyIQ dot com visit कर सकते हैं। वहां पर सारी जानकारी यूपीएससी, स्टेट पीसीएस, बैंकिंग सभी कुछ आपको मिल जाएगा। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है, हम इसकी चर्चा क्यों कर रहे हैं। जैसा मैंने बताया कि जो नायका, ये जो कंपनी है उसका आईपीओ लॉन्च हुआ है। आपको पता ही होगा बहुत सारे कंपनीज आईपीओ लेकर आ रहे हैं। जो इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग होता है उसको लाने का मेन मकसद यही होता है, जो कंपनी है जैसे इस केस में नायका, ये जो कंपनी है वो अपना कुछ हिस्सा यहां पर मार्केट में बेच दे रही है। कहने का मतलब है कि कंपनी को एक्सपैंड करने के लिए और ज्यादा पैसे की आवश्यकता है, तो यहां पर लोगों से पैसा उठाया गया और अब ये कंपनी उसको निवेश करेगी और ज्यादा उसको फैलाने की कोशिश करेगी बिजनेस को। तो कल क्या हुआ था कि यहां पर जब ये लॉन्च हुआ तो जिनको भी ये, ये आईपीओ मिला था, क्योंकि मैं बता दूं कि 82 टाइम्स ये सब्सक्राइब हो गया था। कहने का मतलब यह है कि इसके शेयर को खरीदने के लिए, एक शेयर को खरीदने के लिए 82 लोग थे, मतलब 82 में से एक ही को यह शेयर मिल सकता था। तो यहां पर क्या हुआ कि इसको ऑफर किया गया था ग्यारह सौ पच्चीस रुपए में, यहां पर ऑफर किया गया, और जब ये ओपन हुआ शेयर तो आप देख सकते हो दो हजार रुपए में ओपन हुआ था, मतलब कि एक बार में आपको 80% का बेनिफिट देखने को मिलेगा। और अभी आप देख पाओगे 2100 से भी ज्यादा का इसका प्राइस चल रहा है। तो जाहिर सी बात है कि इस पर्टिकुलर कंपनी के पास, जिसके पास इसका शेयर होगा वो तो उसको सबसे ज्यादा फायदा होगा। तो यहां पर 50% से ज्यादा हिस्सा अभी भी मैं बता दूं कि इनकी जो फाउंडर हैं फाल्गुनी नायर, उनके पास है, और इसीलिए ये वेल्दिएस्ट self made billionaire बन गई हैं भारत की, जिसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। लेकिन यहां पर आप देख सकते हो इसका जो ओवरऑल वैल्यूएशन है इस कंपनी का वो हो गया है 1 ट्रिलियन रुपीस, मतलब 1 लाख करोड़। अगर आप इसको डॉलर में कन्वर्ट करिए 13.5 बिलियन डॉलर आपको देखने को मिलेगा। और ये कुछ ही मिनटों के अंदर हो गया। और अगले एक डेढ़ घंटे में जब कल ये लॉन्च हुआ था आईपीओ, शेयर मार्केट पे, तो एक डेढ़ घंटे में इसने बाकी के जो बहुत ही वेल स्टैब्लिश्ड कंपनी है उनको भी क्रॉस कर दिया। आप देख सकते हो यहां पर भारत पेट्रोलियम, हिंडाल्को हो गया, Godrej, SBI card, Coal India, इन सबसे ज्यादा मार्केट कैपिटलाइजेशन आपको यहां पर नायका का देखने को मिलेगा। तो अपने आप में एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है, क्योंकि ये कंपनी जस्ट 10 साल पहले स्टार्ट हुई थी। इनफैक्ट नायका की जो फाउंडर हैं फाल्गुनी नायर, उन्होंने अपने जीवन के काफी लेट में इस कंपनी को स्टार्ट किया था, जब उनकी उम्र 50 साल थी। जी हाँ, 2012 में करीब उनकी उम्र 50 साल थी, तब उन्होंने एक स्टार्टअप स्टार्ट किया और आज देख सकते हो उसका रिजल्ट क्या देखने को मिल रहा है। मतलब कि जो बिजनेसेस में ऑलरेडी जो बिगेस्ट लेगेसी रखते हैं उसके भी वैल्यूएशन को यहां पर क्रॉस कर गए हैं। और इसकी वजह से यहां पर अब आप देखिए ये कंट्री की टॉप 20 रिचेस्ट पीपल के अंदर शामिल हो गई है। ये आप सभी देख सकते हो यहां पर मुकेश अंबानी, अडानी, अजीम प्रेमजी। उनके बाद आप यहां पर देख पाओगे कि जो फाल्गुनी नायर है वो टॉप 20 रिचेस्ट पर्सन में आपको देखने को मिलेंगी। 7 बिलियन डॉलर की वेल्थ इनके पास हो गई है। और अगर मैं वुमेन की बात करूं तो इनसे ऊपर यहां पर सिर्फ एक वुमेन है, आप देख सकते हो सावित्री जिंदल, जिनके पास 12.9 बिलियन डॉलर का वेल्थ है। और खास बात इसके अंदर यह भी है, आप देखिए जितने भी स्टार्टअप रहे हैं भारत के अंदर, जैसे आप पेटीएम की बात करो, जोमैटो की बात करो, इनके पास ये जो फाउंडर्स हैं उनके पास कितना परसेंट शेयर बचा है अपने खुद के कंपनी में। आप देखिए 15% विजय शेखर शर्मा के पास, पेटीएम के जो फाउंडर हैं, इसके अलावा जो जोमैटो के फाउंडर, सबके पास 4%, 5%, मोबीक्विक के जो फाउंडर हैं 20% यहां पर बचा है। लेकिन आप सोचिए यहां पर जो फाल्गुनी नायर है उनके पास अपने कंपनी का 50% से भी ज्यादा शेयर अभी भी है। मतलब कि जैसे जैसे ये कंपनी ग्रो करती जाएगी इनकी भी ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी। अगर हम नायका के जर्नी की बात करें तो देखिए यहां पर जो फाल्गुनी नायर है उनका यह कहना था कि जब हमने इसको 2012 में स्टार्ट किया था तो ये कंप्लीटली हमारे द्वारा फंड किया गया था। मतलब फाल्गुनी नायर और उनके जो हस्बैंड है संजय नायर, दोनों के द्वारा इसको एंटायरली फंड किया गया था और अगले 2 साल तक सिर्फ उसी फंड से इसको चलाने की कोशिश की गई थी। We don't want to raise money, मतलब उस समय वो नहीं चाहते थे, बेसिकली अपने कंपनी को अपना जो बेस है ना उसको स्ट्रांग करना चाहते थे, ताकि जब वो इन्वेस्टर के पास जाएंगे तो एक काफी स्ट्रांग बेस के साथ जाएंगे और इन्वेस्टर खुद उनके कंपनी में निवेश करने के लिए यहां पर राजी हो जाएंगे। तो इसलिए ये पूरा यहां पर किया जा रहा था। और खासकर यहां पर उनका यह भी कहना था कि मैं और हमारे जो हस्बैंड हैं वो दोनों इन्वेस्टमेंट बैंकर रह चुके हैं, राइट, इन्वेस्टमेंट बैंकर हैं, तो इसकी वजह से हमारे पास एक्सेस भी था ताकि कौन से इन्वेस्टर्स को यहां पर हम ला सकते हैं। इसके अलावा आप देखोगे तो ये जो कंपनी है नायका, ये मार्च 2020 में ही, पिछले साल की बात है जब ये यूनिकॉर्न बनी थी। यूनिकॉर्न क्या होता है? जब कोई भी स्टार्टअप का वैल्यूएशन 1 बिलियन डॉलर से ज्यादा होता है इसको हम यूनिकॉर्न कहते हैं। और ये सिर्फ 5 राउंड ऑफ फंडिंग में किया गया। तो उसके बाद से अब आप देखिए अचानक से मतलब 1 बिलियन डॉलर पिछले 1.5 साल पहले ही हुआ है। आज इस कंपनी का जब वैल्यूएशन हुआ, मतलब जब, जब भी कोई कंपनी स्टॉक मार्केट पर लिस्टेड होती है तब हम उसके एक्चुअल वैल्यूएशन को पता लगा पाते हैं कि उसका एक्चुअल वैल्यूएशन क्या है। और आज आप देखिए 13 बिलियन डॉलर से ज्यादा इसकी वैल्यूएशन है। क्वेश्चन ये आता है कि इसका ग्रोथ क्यों हुआ इतना ज्यादा, ये क्या है एग्जैक्टली? देखिए नायका मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि ये जो ब्यूटी प्रोडक्ट्स हैं, पर्सनल केयर प्रोडक्ट्स हैं, उसको यहां पर सेल करता है ये जो कंपनी है through mobile app and website. ज्यादातर मोबाइल और ऐप वेबसाइट से ही इन्होंने स्टार्ट किया था। और इसका जो नाम है ना नायका, संस्कृत वर्ड है, इसको एक्ट्रेस कहा जाता है, हीरोइन जिनको कहते हैं ना एक्ट्रेस, तो ये संस्कृत वर्ड है और ये बहुत ही ज्यादा पॉपुलर हो गया था। जो यंग इंडियंस है ना, स्पेशली जो वुमेन है, यंग टेक सेवी इंडियंस हैं जो मोबाइल ऐप वगैरह यूज करते हैं, वेबसाइट करते हैं, तो उनको लगा कि नायका के वेबसाइट से अगर हम परचेज करते हैं तो वहां पर वाइड वैरायटी ऑफ जो प्रोडक्ट्स हैं वो उनको देखने को मिलते हैं। इनफैक्ट यहां पर कई सारे लोगों का यह भी बयान था कि भारत के अंदर जो ग्लोबल ब्रांड्स हैं उसकी बड़ी मात्रा में लाने का क्रेडिट जो है वो नायका को ही जाता है, क्योंकि एक ही जगह, एक ही प्लेटफॉर्म पे आपको ग्लोबल ब्रांड जो ब्यूटी प्रोडक्ट से रिलेटेड हैं वो आपको मिल जाते हैं, इसीलिए ये पॉपुलर होता गया। इसके अलावा जैसे जैसे इसकी पॉपुलैरिटी बढ़ती गई, यहाँ पर इसके ब्रांड अपील भी बढ़ गया, क्योंकि इन्होंने जो बॉलीवुड एक्ट्रेस हैं जैसे कि कटरीना कैफ, उनको यहाँ पर शामिल कर लिया, ब्रांड एम्बेसडर बनाया और भी कई सारे सेलिब्रिटीज को लाया गया और एक प्रकार से एक बहुत बड़ा ब्रांड धीरे-धीरे स्पेशली महिलाओं में ये बनता गया। और इसके अलावा मैं बता दूं कि ये बाकी ब्रांड्स को तो बेचते हैं अपने प्लेटफॉर्म से, लेकिन इसके अलावा इनका खुद का ब्रांड प्रोडक्ट जो है इन्होंने 2015 से स्टार्ट किया था, तो वो भी उन्होंने खुद का ब्रांड प्रोडक्ट यहां पर लाया है। और रिसेंटली बताया जा रहा है कि जो क्लोथ्स हो गया, हाउस होल्ड प्रोडक्ट्स हो गया, इसको भी यहां पर लाया गया है। और धीरे-धीरे इनका जो स्टोर्स है वो भी खोला जा रहा है अलग-अलग शहरों में, करीब 40 शहरों में बताया जा रहा है कि 80 स्टोर्स जो है फिजिकल प्रेजेंस वो भी आपको देखने को मिलेगा। और स्पेशली मैं आपको बता दूं कि इसके अंदर ये बताया जा रहा है कि नायका का जो ग्रोथ है ना, उसका एक और मेन कारण है वो जो छोटे-छोटे शहर हैं, tier 2 cities, tier 3 cities, यहां पर बहुत अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है, स्पेशली पोस्ट पैंडेमिक एरा के बाद। यहां पर बताया गया कि 64% जो रेवेन्यू है पिछले फाइनेंशियल ईयर में वो अकेले टीयर 2 और टीयर 3 सिटीज से देखने को मिला, कंपेयर टू 59% उसके पिछले साल अगर आप देखो। और ये नायका उन चुनिंदा कंपनीज में से है जो स्टार्टअप में से है जो कि प्रॉफिटेबल है, क्योंकि ज्यादातर अगर आप कंपनीज देखोगे स्टार्टअप वो लॉस में ही जा रहे हैं, बड़े लॉस में जा रहे हैं। प्रिडिक्ट किया जा रहा है कि आगे चलकर मे भी प्रॉफिट हो पाएगा, लेकिन ये कंपनी ऑलरेडी बहुत ज्यादा प्रॉफिटेबल है। आप देखो 61 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था अभी 31 मार्च को जो यहां पर बताया गया है। इनका रेवेन्यू जो है पिछले साल के मुकाबले 38% बढ़ा है, 2453 करोड़ का रेवेन्यू है। तो इसी से आप समझ सकते हो कि कितना इनक्रेडिबल जर्नी है। और इसीलिए आखिरी में जब ये लिस्ट हुआ शेयर, अ, कल, अ, वहां स्टॉक मार्केट पर, तो जो नायर हैं उनका यही कहना था कि मैंने ये जो नायका है उसको स्टार्ट किया था at the age of 50 with no experience यहां पर, बट आई होप कि नायका की जो जर्नी है वो कई लोगों को यहां पर इंस्पायर करेंगी ताकि वो खुद अपने जीवन में नायिका बन सके, हीरोइन बन सके। तो ये पूरा कहानी था दोस्तों, ये पूरा एक मतलब बहुत ही अच्छा लगा ये पूरे जो इनक्रेडिबल जर्नी है, इस तरह के इस तरह के बहुत सारे चीज़ों को हमें लाने की आवश्यकता है और तभी जाकर भारत जो है वो आगे बढ़ सकेगा डेवलपमेंट के मामले में, बिजनेसेस के मामले में। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम स्टार्टअप वगैरह की बात करें, आपको पता है सरकार एक Start Up India स्कीम लेकर आई थी, तो इसके अंदर ज्वाइन करने के लिए जो स्टार्टअप्स हैं उनको कुछ कंडीशंस फुलफिल करने होते हैं। वो कंडीशन क्या है, यहाँ पर तीन ऑप्शन है, बताइए कौन सा करेक्ट होगा। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो।
बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ यूपीएससी या फिर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.